दिन आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य दबाए तस्मय जिष्ठा ब्रह्मने नमा ओम्यो भूतंच भव्यंच सरवं यष्चा धितिष्ठति स्वर्यस्य चकेवलं तस्मय जिष्ठा ब्रह्मने नम्हा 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 अधांग दार्शुषे त्वमत्ने भत्रंकरिष्यसि तवे तत्सत्यमंगिरह तवे तत्सत्यमंगिरह यस्यकारुन्यलेशेन सरवं सरवत्र सिध्यते संकल्पितं हृदा भेष्टं तम्वंदे जगदीश्वरं तम्वंदे जगदीश्वरं आरि समाज के प्रधां वाननिय डाक्टर वी एच पतेल जी संसार के वैज्ज्यानिक और दार्शनिक जीवन और जगद के बारे में बहुत सी खोजबीन करते रहते हैं और उनके अपने अनुसंधान रिसर्च और विचार विमर्ष के बाद उनके जो निशकर्ष सामने आते हैं जो कंक्लूजंस निकलते हैं प्रायह उनमें एक मत्व नहीं होता कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है को लेकिन जिन बातों के बारे में हम सब का अनुभव एक जैसा हो जाता है वहाँ पर मत्वेद की सारी संभावनाएं समाप्त हो जाती हैं मत्वेद की कोई गुंजाइश नहीं रहती और सब को एक मत्व हो जाना पड़ता है अगर हम सब की आँखें ठीक हैं और हमने किसी और रंग का चश्मा नहीं लगाया हुआ है तो इस शाल का रंग कैसा है इस बारे में कोई मत्वेद होगा क्योंकि सब का अनुभव एक जैसा है सब अपनी आँखों से इस शाल का जो असली रंग है वो देख रहे हैं और इसमें कोई मत्वेद की संभावना नहीं है जीवन के जिन तथ्यों और तथ्यों को हम आखों से, कानों से, जीब से, तवचा से, नाक से अपने अनुभव में नहीं ला पाते उनको इंद्रियातीत कहा जाता है इंद्रियातीत का मतलब जो हमारी इंद्रियों के जियान की पकड़ से बाहर है ऐसे तथ्य और तथ्व जो हमारे इंद्रियों के जियान में नहीं आते उनके बारे में मतभेद की संभावनाएं बहुत रहती हैं फिर उन तत्वों और तत्वों पर विचार करने के लिए हमें बुद्धि का और तर्क का सहरा देना पड़ता है बुद्धि और तर्क का सम्यक उपियोग करते हुए सम्यक का अर्थ है ठीक ठीक उपियोग करते हुए और ठीक ठीक उपयोग का अर्थ है कि आपकी अपनी जो माननिताएं हैं जो विश्वास हैं जो पूर्वाग्रह हैं उनसे हट कर बिना प्रिजुडेस्ट हुए बिना बायस्ट हुए पूर्वा ग्रहों के बिना जब आप बुद्धी और तर्क का ठीक इस्तेमाल करते हैं तब आप सत्य के दर्वाजे तब पहुंच जाते हैं बुद्धी और तर्क आपको सत्य के द्वार तक लाकर छोड़ देंगे फिर उस सत्य का प्रत्यक्ष आपको स्वयम करना पड़ेगा वो सत्य अगर ऐसा है वो तत्व अगर ऐसा है कि उसमें रूप है तो आप उसका प्रत्यक्ष आँखों से कर सकोगे अगर उसमें गंध है तो उसका प्रत्यक्ष आप नाक से करोगे अगर उसमें शब्द है तो उसका प्रत्यक्ष आप कान से करोगे अगर उसमें इस्पर्ष है तो उसका प्रत्यक्ष आप स्किन से तवचा से करोगे अगर उसमें शब्द इस्पर्ष रूप रस और गंध इन पांचों गुणों में से कोई भी गुण नहीं है तब आप उसका प्रत्यक्ष अपने बुद्धी से या मन से करोगे और कुछ तत्तु ऐसे भी होगे जिनका प्रत्यक्ष बुद्धी और मन से नहीं होगा बल्कि उसके लिए कुछ और ही तरीका आपना न पड़ेगा दुनिया में कुछ लोग आस्तिक हैं इश्वर में विश्वास रखते हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो इश्वर में विश्वास नहीं रखते इश्वर में विश्वास न रखने वाले लोगों की संख्या भी बहुत बड़ी है लेकिन ईश्वर में विश्वास रखने वाले लोगों की संख्या जादा बड़ी है ईश्वर में जो लोग विश्वास नहीं रखना चाहते उनके ईश्वर में विश्वास न रखने के नौ कारण है कितने? नौ कारण है इसी तरह जो लोग इश्वर में विश्वास रखते हैं उनके भी इश्वर में विश्वास रखने के नौ कारण है जो लोग इश्वर में विश्वास नहीं रखते हैं उनके नौ के नौ कारण जूटे हैं और जो लोग इश्वर में विश्वास रखते हैं, उनके भी नो कारण सच्चे हों ये जरूरी नहीं है। जब तक आपका इश्वर का विश्वास सत्य आधार और सत्य कारण पर नहीं है, तब तक आपका इश्वर विश्वास पक्का नहीं होगा, सच्चा नहीं होगा और लाभ दायक नहीं होगा। पड़ेगा ईष्वर के विश्वास का भी पूर्ण लाब तभी होगा जब आप ईष्वर विश्वास का जो सब्ति और पूर्ण आधार है उसे अपने मन में आश्रे दें तो इश्वर में विश्वास नहीं रखने वाले जो नौ कारण है उन में से एक कारण ये है कि उन लोगों का ये कहना है कि कैसे माने हम इश्वर को क्योंकि वो दिखाई नहीं देता अब मुझे याद नहीं है कि मैं पिछले वर्षों में आप से ईश्वर के प्रत्यक्ष के बारे में चर्चा कर चुका हूँ की नहीं अगर आप चाहें तो ईश्वर का प्रत्यक्ष हो सकता है और बिल्कुल इस तरह से होगा जैसे कि आप इस शाल को देख रहे हैं इस तरह से आप इश्वर को देख पाएंगे एक इस्तर पर और दूसरा इस्तर वो है जिसमें आप इश्वर के मूल स्वरूप को उसका जो विशेश गुण है उसका प्रत्यक्ष कर पाएंगे अगर मैं इन बातों पर आपसे चर्चा कर चुका हूँ तो मुझे बताईएगा तो फिर मैं इस विशेश को नहीं चूँगा और नहीं तो भी बता दीजिएगा ताकि मैं इसकी चर्चा आने वाले दूनों में कर सकता अभी जो मैं आपसे बात कहना चाहरा हूँ वो यह है कि इश्वर नहीं दिखाई देता इसलिए लोग इश्वर को नहीं मानना चाहते और इश्वर पर संदेह करते हैं पर अपने होने के बारे में किसी को संदेह नहीं है मैं हूँ या नहीं हूँ ऐसा कोई संदेह नहीं करता अपने होने के बारे में सब को विश्वास है और हम समस्ते हैं हम सब समस्ते हैं कि मैं तो हूँ मैं तो हूँ मैं तो हूँ लेकिन हमें अपने स्वरूप का प्रत्यक्ष है क्या हमने खुद को देखा हुआ है आप शीशे में जिसको देखते हैं वो आप नहीं है वो तो आपका शरीर है और एक दिन आता है जब कि शरीर जिसे आप रोज शीशे में देखा करते थे एक दिन ऐसा का ऐसा ही पड़ा रह जाता है और उसके अंदर जो ये महसूस करता था कि मैं हूँ और ये मेरे आसपास मेरे जैसे दूसरी सत्ताएं हैं ये मेरे आसपास, ये मेरी पत्नी, ये मेरे पती, ये मेरे मित्र, ये मेरे सखा, बंधु, माता, पिता, रिष्टेदार इस सब का आनुभव करने वाला और अपने होने का आनुभव करने वाला जो तत्त था वो अब वहाँ नहीं है आपने कभी उसे देखा और उसमें तो आप भी ना देखे विश्वास करते हैं ये आवश्यक नहीं है कि जिस चीज को आप प्रतक्ष ना कर सकें उसमें आप विश्वास नहीं करेंगे हाँ प्रतक्ष के तरीके हो सकते हैं प्रतक्ष स्वयम का भी होगा और प्रतक्ष परमेश्वर का भी होगा लेकिन हम सब की सामान में मनुवृत्ती ऐसी है कि हम जो हमारी इंद्रियों की पकड़ से बाहर है उसके बारे में हम सोचते तो हैं लेकिन मतभेद रहते हैं जैसे इश्वर को मानने वाले लोगों की संख्या जाद है पर इश्वर को उनमें से किसी ने नहीं देखा इंद्रियों से नहीं देखा और शायद इश्वर का प्रत्यक्ष करने का जो वास्तविक प्रकार है पध्धती है उसके द्वारा भी नहीं देखा तो वो बुद्धी के द्वारा सोचें तो भी ईश्वर कैसा है इस सक्ति के दर्वाजे तक पहुंच जाएंगे पर वो बुद्धी से भी ठीक धंग से नहीं सोचतें किस तरह से मानते हैं जैसा उन्हें बता दिया गया है उनके धर्म गुरुों ने उनके पैगंबरों ने उनके धर्म प्रवर्तकों ने जैसा समझ दिया उस पर वो आँख बंद करके विश्वास करते हैं और इसी कारण मतभेद हैं अगर बुद्धी और तरक का इस्तेमाल ठीक धंग से किया जाए तो भी आप भूत ठीक धंग का मतलब कि बिना पूर्वा ग्रह के पहले से जो आप मानते आ रहे हैं किसी चीज के बारे मे आप पहले से जो मानते आ रहे हैं उससे चिपको मत उससे हट करके सोचो बिना पूर्वा ग्रह के बिना दुरा ग्रह के बिना हट के बिना जित के कि यही सच है जो मैं मानता हूं इस जित को छोड़ करके सोचना शुरू करोगे तो दो या दो से जादा बुद्धिमान सवभागी की बात यह है कि जीवन से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदू ऐसे हैं जिन पर मत्भेद की संभावना इंसमाप्त हैं और वहां सब को एक मत होना पड़ता है उनमें से एक बिंदू यह है कि हम सब के जीवन का लक्ष क्या है मैंने आप से इस सब पर थोड़ी थोड़ी चर्चाएं जरूर किये होगी हम सब के जीवन का लक्ष क्या है बताईए उपर से देखने पर हम सब के जीवन के लक्ष अलग अलग दिखते हैं जब बच्चा दस्वी क्लास पास कर लिता है तब माता पिता उसके दोस्त उसके रिलेटिव और वो बच्चा खुद मिलकर के अपने जीवन का लक्ष तै करने लग जाते हैं और उनका लक्ष किस तरह तरह होता है कि ये डाक्टर बने या एंजेनियर बने लक्ष क्या हुआ जीवन का डाक्टर बनना या एंजेनियर बनना MBA करना Charter decontent होना या दुकान कर लेना बैंक में क्लर्ख हो जाएं क्या बने ये बच्चा उसी हिसाफ से इसकी दस्वी से आगे की पढ़ाई की जाएगी तो सपने तो बहुत बड़े-बड़े सब लोग सोच लेते हैं और लक्ष बना लेते हैं लेकिन ये लक्ष अधूरे रह जाते हैं और अधूरे होते ही हैं क्योंकि जीवन के परम लक्ष से, अंतिम लक्ष से, मुख्य लक्ष से इनका जुडाव नहीं होता कल मैंने आपसे योग उपर चर्चा की थी और मैंने आपसे कहा था कि जीवन में जब कभी भी जिस किसी को भी सुख और आनंद पाना होगा तो योग के बिना और कोई मार्ग नहीं है और जैसे ही योग गलत होता है या नहीं होता वैसे ही सुख और आनंद दूर हो जाते हैं तो जीवन के मुखी लक्ष से आपके छोटे-छोटे लक्षियों का जुड़ाव योग अगर ठीक नहीं है तो आपके छोटे-छोटे लक्ष भटक कर रह जाएंगे आप और आप सुख और आनंद नहीं पास सकेंगे तो आप मुझे बताईए जीवन का अंतिम मुख्य लक्ष क्या है अब आप साफ तोर पर ये बात समझ गए और कह सकते हैं जीवन का मुख्य लक्ष क्या है डाक्टर बनना, इंजीनियर होना, MBA करना, चार्टर डेकांटेंट बनना, कुछ करना लड़कियां ज्यादा फाइदे में, वो इसलिए फाइदे में हैं कि कुछ मत बनो, न डाक्टर बनो, न इंजीनियर बनो, न चार्टर डेकांटेंट बनो, इस सब को पढ़ने में भारी मेहनत है थोड़ा बहुत पढ़े लिख लो, खानावाना बनाना सीख लो, और किसी एक डाक्टर को, बने बनाए डाक्टर को, किसी एक बने बनाए इंजीनियर को, बने बनाए चार्टर डेकांटेंट को अपनी ग्रिप में कर लो, शादी करके, और बस वो आपके कंट्रोल में हो ग पर दूनिया और संसार की व्यवस्ताइए हम डॉमिनेट कर रहें वो गलत फैमी में रहते हैं पीछे-पीछे इस्त्री के लिए परिवार के लिए बच्चों के लिए तो जीवन का जो मुख्य लक्षु है उसके साथ जुड़ाव होना जरूरी है चाहें आप डाक्टर बनना या मत बनना इंजिनियन होना या मत होना जो कुछ भी होना ऐसा करना या वैसा करना सीधा करना या उल्टा करना हमारे जीवन की हर एक्टिविटी हर कर्म का हर क्रिया का लक्ष एक होता है मुर्ख हो विद्वान हो पढ़ा लिखा हो बिना पढ़ा लिखा कहीं का विक्ति हो भारत का अमेरिका का मनुश्य हो या किसी दूसरे पशुर्पक्षी शरीर में गया हुआ जीवात्मा सबका लक्ष एकी है सुख की प्राप्ति ऐसा कैसे प्रूव होगा, प्रमानित कैसे होगा प्रमानित ऐसे होगा कि हम ऐसे कोई भी जीवात्मा जान बूज कर दुख नहीं पाना चाहता हम ऐसे कोई भी व्यक्ति ऐसा कुछ नहीं करना चाहता जिसका परिणाम दुख होगा हम जो कुछ भी करते हैं सुख पाने की आशा से करते हैं ये बात अलग है कि उसका परिणाम दुख हो जाए परिणाम दुख हो सकता है क्योंकि कार्यप्रणाली गलत थी ये लक्ष गलत था, उदेशी गलत था, भावना गलत थी कुछ भी गलत हो जाएगा तो उसका परिणाम दुख हो सकता है लेकिन कोई आदमी गलत काम करता है तो भी इसी उम्मीद में कि ऐसा करके मुझे सुख मिल जाएगा चोर अगर चोरी करता है तो यही सोच करके कि मैं कम समय और कम परिश्रम में जादे सुख पालूँगा जादे धन मुझे मिल जाएगा उद्देश्य तो यही रहता है यह बात अलग है कि उसका परिणाम दुख होगा यह उसकी सोच की और जीवन शैली की भावना की कमी है गलती है इसलिए उसका परिणाम दुख होता तो हम सब का अनुभव कहता है और इसलिए मत्भेत की कोई गुंजाइश नहीं रहती कि हम सब के जीवन का उद्देश्टी सुख प्राप्ती है क्योंकि हम सब का अनुभव यह बोलता है कि हम सब सुख पाने के अभिलाशी है और जान बूज कर हम कुछ भी आसा नहीं करते जिसका परिणाम दुख हो मनुषी शरीर के अलावा जितने भी पशुपख्षी है उनके जीवन में भी सुख है और मनुषी के जीवन में भी सुख है लेकिन आनंद मनुश्य का ही सुभाग्य है पशु पक्षियों के जीवन में आनंद की उपलब्धी नहीं है सुख उनका भी भाग है सुख मनुश्य का भी है क्योंकि सुख प्रकृति के पदार्थों में है प्रकृति के पदार्थों से सुख उपजेगा मनुष्य और पशु दोनों उस सुख को प्राप्त करेंगे मनुष्य सुखों को भी कुछ विशेश इस्तर दे सकेगा मनुष्य सुखों को भी कुछ विशेश स्थिती में लाकर उनसे सुख अनुभव कर सकेगा सुख प्राप्त कर सकेगा पशु वो नहीं कर सकेगा यानि मनुश्य सुखों को भी कुछ उत्कृष्टे स्तर पर ले जा सकता है और आनंद तो सुख से ज़्यादा बड़ी चीज है ही मैंने तो तीन वर्ष पहले आप से चर्चा की थी कि इस संसार में आस पास जो कुछ भी फैला हुआ है जो कुछ भी पदार्थ है उनको दो हिस्सों में बाट सकते हैं आप दो हिस्सों में एक तरह की चीजें वो हैं जो अपने होने का जियान रखती हैं हम और आप पशु पक्षी एक छोटी चीटी उसको अपने होने का जियान है की नहीं और उसे अपने होने के जियान के अलावा सुख दुख का भी जियान है कि ये चीज मेरे लिए सुखद है ये चीज मेरे लिए दुखद है एक चीटी को जड़ा सा छूओ उसके पास जड़ा सा पानी डाल दो तुरंत उससे बचेगी वो जानती है कि ये मेरे लिए दुखदाई है आग से बचेगी दर्द से बचेगी और आप उसके पास चीनी का कण उससे थोड़ी दूरी पर डाल दो चावल का दाना थोड़ी दूरी पर डाल दो तुरंत वहां पहुंच जाएगी, वो जानती है, ये मेरे लिए सुखद है, तो हर प्राणी को ये जियान है, अपने होने का जियान, अपने आसपास जो चीजें हैं, उनके सुखद या दुखद होने का जियान, तो एक तरह की चीजें वो हैं, जो अपने होने का जियान रख वो जियान रही थे वो जड़ हड़ ये माईक इसे नहीं पता किये है और ये क्या कर रहा है जिस कुरसी पर जिस दरी पर चादर गदे पर आप बैठे हुए उसको नहीं पता किये है जिस गुबबारे से ये बालक खेल रहा है इस गुबबारे को नहीं पता किये है और इसका क या उपयोग किया जा रहा है ये कुर्सिये नहीं सोच सकती कि ये है और इनके उपर ये असी किलों के महाशे बैठे हुएं कब उठेंगे उसको इस बात का कोई बोध नहीं है तो दुनिया की सारी चीजें दो हिस्सों में बढ़ गई एक वो जो अपने होने का जियान रखती दूसरी वो जो अपने होने का जियान नहीं रखती द्यान दिजिये जो अपने होने का जियान नहीं रखती वो सारी प्राकृतिक चीजें प्रकृति से बने हुए पदार्थ उनके लिए हैं जो होने का अपने होने का और दूसरों के होने का जियान रखती है जो अपने होन का जियान रखती हैं वही तो सुख दुख का जियान रखती हैं तो सुख दुख कौन उठाएंगे जो जियानवान हैं और किन से उठाएंगे उन वस्त्वों से जिन में सुख या दुख देने वाले गुण मौजूद हैं तो प्रकृति के पदार्थों से आप सुख उठाते पशु भी सुख ऊठाता है, लेकिन पशु सुख उठाएगा, जैसा वो पदार्त है, उसको वैसा ही खापी करके सुख ही हो जाएगा, त्रिप्त हो जाएगा, उसमें वो कोई विशेश्टा नहीं ला सकता, लेकिन मनुश्य को प्रकृती के उन पदार्थों से सुख काने के लिए उनमें कुछ विशेष्टा लानी पड़ती है और उनका योग करना पड़ता है योग माने उनको ठीक से जोड़ना एक गधा, घोड़ा, गाय, फैंस, उट, बकरी ये सब शाकाहरी प्राणी है बाहर जैसे भी घास, फूस, पत्तियां उगी हुई है उनको ये पशू खाते हैं जैसी हैं वैसी उसको कभी आपने फ्राई करके बढ़िया टेस्टी बनाते देखा किसी भैंस को कि इस घास को मैं जड़ा छीलूं, काटूं और इसको तेल में सर्सों के जड़ा फ्राई करूं इसमें नमग बिर्च डालूं तो ये ज़ादे टेस्टी हो जाएगी ऐसा कोई भैंस कर सकती है जैसा है उसको वैसा ही एकसेप्ट कर लेना है उन पशुपक्षियों के जो वनस्पतियां हैं जिनको वो खाते हैं वो भी अलग-अलग हैं थोड़े-थोड़े जैसे भैंस, गाए जिस घास फूस को खा लेती है बकरी उससे डिफरेंट खाती है बकरी जिन पत्तियों को बड़ा स्वाद लेकर चबा जाती है गाए उसको नहीं खाएगी बकरी नीम के पत्ते को बड़ा स्वाद लेकर खा लेती है गाए नहीं खाती, कड़ूई है बबूल की पत्तियों को कांटे सहीद बकरी चबा जाएगी हाथी जिन में स्वाद लेता है जादा वो उट नहीं खाता उट खा लेता है बहुत सी ऐसी चीजें जो हाथी को स्वाद नहीं लगते तो शाकाहरी हैं लेकिन समानता ये है कि उनकी वनस्पतियां कुछ-कुछ अलग-अलग भले हो लेकिन जैसी उगी हुई है बस वैसी की वैसी वो उसे स्विकार कर लेते हैं और उसमें कोई चेंज नहीं लापाते कोई नयापन नहीं लापाते बस मनुष्य को ये सवभाग गया कि वो सुख को भी कुछ विशेष्टा दे सकेगा और उन पदार्थों को योग करके उनको जोड़ करके नई नई चीज़ें जोड़ कर उनका उनकी केमिस्ट्री बदल जाती है उनमें नयापन आ जाता है और उसको मनुष्य जानता है जियान के द्वारा कर्म के साथ जोड़ कर वो योग इस्थापित करता है पदार्थों को अलग-अलग धंग से जोडता है और नई-णई चीजें बनाता जाता है अच्छा बताईए है तो चने का आटा ही बेसन लेकिन उसी से पकोड़ा बन जाएगा और उसी से सोन पापड़ी बन जाएगी बेसन का लड़ू बन जाएगा अंतर किस चीज का है बस एक-एक दो-दो चीज आपने अलग-अलग कर दी सोन पापड़ी भी मीठी है और बेसन का लड़ू भी मीठा है दोनों में घी पड़ा है दोनों में चीनी पड़ी है दोनों में चने का आटा है फर्क किस बात का है कुछ चीजें कम जादा कर दी कुछ चीजों का जुडाव जादा हो गया और बस योग का अंतर हुआ और टेस्ट इस डिफरेंट हो गया हो गया कि नहीं हो गया तो संसार के पदार्थों से आप शुख पाएंगे वो सुख भी योग के द्वारा विशेश इस्थती में आ जाएगा कल मैंने आपको योग शब्द के चार अर्थ बताए थे कौन-कौन से याद दिलाईए जुनोंने सुना है वो बताएं कुछ लोग नहीं बैठें चार अर्थ बताए थे कौन-कौन से एक तो अभी मैंने आपको फिर से क्लियर किया योग का अर्थ जोड़ना ठीक धंग से जोड़ना जुड़ाओ योग दूसरे योग का अर्थ है मन की वृत्तियों को रोकना योग शित्त वृत्ति निरोधो ये चित्त की वृत्तियों का रोकना आपको समाधी तक पहुँचाएगा योग का तीसरा अर्थ है जो श्री कृष्ण बताते हैं कौन सा? समत्वम योग उच्यते समत्व का नाम योग है समत्व समस्ने है ना? चीजों को सम कर लेना बराबर कर लेना अब अगर गुजराती के एक शब्द का आप इस्तिमाल कर लें तो इस शब्द का आर्थ और खिल जाएगा बराबर करना और बरोबर करना में क्या फर्क है? फर्क है ना? बराबर करना यानि एक्वल करना एक जैसा करना और बरोबर करना बरोबर करना यानि ठीक ठीक करना जैसे घी में शहद अगर बराबर मिला दिया जाए यानि मात्रा क्वांटिटी बराबर बराबर हो तो वो विशाक्त हो जाएगा नुकसान पहुंचाने वाला हो जाएगा और थोड़ा सा घी थोड़ा सा शहद और दही बरोबर मिलाये जाएं तो क्या बनता है तो श्रीखंड बनता बरोबर मिलाया यानि जितनी मात्रा होनी चाहिए बराबर नहीं इक्वल नहीं जितनी होनी चाहिए उतना उतना मिलाया और ठीक धंग से मिलाया बरोबर मिलाया तो ठीक योग हुआ और श्री खंड बना तो समत्तु का एक अर्थ है बराबर एक अर्थ है बरोबर श्री कृष्ण योग का एक चोथा अर्थ कहते हैं और वो है योगा कर्मसु कौशलम कर्म को इस तरह से करना कि आपको उसके एक नहीं आठ फाइदे मिल जाए योग है कर्म को इस तरह करना कि उसका उस कर्म का परिणाम दुख तो हो ही नहीं लाब हो लेकिन वो लाब आठ प्रकार के हो पैसा उनमें सबसे चोटा है पैसा तो मिले ही लेकिन पैसे के अलावा साथ फाइदे और मिले और अगर आपने कर्म को इस तरह से किया कि बदले में आपको सिर्फ पैसा मिला तो आप घाटे में रहें बहुत ज़्यादा घाटे में रहें क्योंकि साथ हाइदे आपसे छिन गई न और प्रयास कितना करना होगा उसके लिए प्रयास करना होगा बहुत जरासा उस प्रयास के लिए आपको पसीना नहीं बहाना है उस कोशिश के लिए आपको पैसे नहीं खर्च करने है उस कोशिश के लिए आपको मेहनत नहीं करनी है बस जरासा प्रयास करना है और उस जरासे प्रयास का परिणाम ये होगा कि आपका कोई भी कर्म आठ फाइदे देने वाला हो जाएगा आठ आपका हर एक व्यवसाय, हर एक प्रोफिशन आठ फाइदे देने वाला बन जाए कर्म के और उसका परिणाम दुख हो ही नहीं सुख हो और वो सुख भी आठ तरह से विभक्त हो जाए पैसा उसमें सबसे छोटा रहे उस कर्म के कौशल का नाम भी योग है मुझे इन सारे मिंदों पर आपसे चर्चा करनी है और ये जरूरी नहीं कि मैं आज इसी सत्र में वो चर्चा पूरी कर पाऊंगा बची भी बात दोपहर को पूरी कर सकता हूं रात को पूरी कर सकता हूं कल सुबह जितना भी आगे फैलती जाए लेकिन उस चर्चा से आप लाब उठा सकें इसके लिए फार्मूला वोई जो गुदै जी ने बताया पता नहीं वो बात आपने सुनी है की नहीं सुनी है तो उस तरीके से आप सुनेंगे तो आप लाब उठा सकेंगे तो योग का जो अर्थ जुडाव है उसमें प्रकृति के पदार्थं को जोड़कर आप सुख प्राप्त करेंगे और उस सुख को विशेश इस तर पर ले आएंगे जब आप ठीक धंद से जोड़ेंगे अभी पिछले दिनों मैं करीब एक डेड़ महिने से लगातार यात्राई कर रहा हूँ कहीं गया कहीं गया कहीं गया और अलग-अलग समुदायों में गया